लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले इनसानों के खुद कोशी करने की खबरें तो आपने बहुत सुनी और पढ़ी होंगी लेकिन क्या कभी कुटों के आत्महत्या करने की बाद भी सुनी है अगर नहीं सुनी तो आज हम आपको कुटों के आत्महत्या करने के बारे में बताएंगे जहां हर साल कई कुटे आत्महत के लिए अपनी ओर आकरशित करता है बतादें की 60 के दशक से अब तक इस ब्रिज से कूद कर करीब 600 कुट्टे खुद कोशी कर चुके हैं 1869 में बने इस ब्रिज का नाम ओविटॉन ब्रिज और 1950 से 1960 के दशक में इसे पहली बार कुट्टों की आत्महत्या को लेकर नोचिस किया गया इस ब्रिज से कुट्टे बिना किसी वज़े के अचाना कूद जाते थे और 50 फीट की उंचाई से गिरने पर उनकी मौत हो जाती थी कुछ घटनाओं में ब्रिज से एक बार गिरने के बाद भी अगर कुटा किसी तरह बज़ जाता तो वेह दोबारा ब्रिज से कूद कर जान दे देता था लगातार कुट्टों के खुद कुशी करने के बाद ब्रिज पर चितवनी वाला बोर्ड लगा दिया गया हैरानी की बात यह है कि जितने भी कुट्टों ने इस पुल से कूद कर खुद कुशी की वे सभी रहस में थी क्योंकि सभी कुट्टों ने ओवर्टॉन ब्रिज के एक ही तरफ से कूद कर आत्महत्या की थी यही नहीं कुत्तों ने छलांग एक खास पॉट से लगाई थी इस ब्रिज से कुत्तों के आत्महत्या करने के रहसे को आज तक कोई नहीं जान पाया और आज भी ये रहसे ही है